हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो आज के दिन का पहला वीडियो तो ज़रूर देख लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर इसको स्टडी करना। फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। एक और चैनल है फ्री Stock Market Classes करके, इसका भी लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ज़रूर इस वीडियो मतलब इस चैनल के वीडियोस को भी ज़रूर स्टडी कर लेना। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले मैं आप लोगों को क्लीन डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, जिस कंपनी की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, यस वो मेरे पोर्टफोलियो में है, बट यस एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंडिकेशन जो इंडिकेटर रहता है वो भी हम लोग को यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रहा है। कौन सा इंडिकेटर? बीच में मैंने आप लोगों को कुछ स्ट्रैटेजी सिखाई थी जो कि आपको किसी भी किताब में, किसी भी वीडियोज़ में, किसी भी अदर कोई भी जगह से आप लोगों को ये चीज़ें यहाँ पे सीखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि मार्केट में जब आप बहुत ज़्यादा समय बिताते हो तो आपका एक खुद का मतलब बोलते हैं ना स्ट्रैटेजीज डेवलप होना स्टार्ट होता है आपके खुद के ही ऑब्जर्वेशन के हिसाब से। तो वैसे अलग-अलग स्ट्रैटेजीज मैंने आप लोगों को सिखा के रखी हुई है। इस सैटरडे भी आप लोगों ने एक वीडियो देखा होगा, वो भी मेरी स्ट्रैटेजी खुद से मैंने वो आइडेंटिफाई की थी। सो अभी ऐसे ही एक स्ट्रैटेजी मैंने आप लोगों को सिखाया था, कौन सा वाला, कि यहाँ पे SMKC PDF strategy. Yes, ये पीडीएफ स्ट्रैटेजी क्या है, राइट। जो लोग बहुत पुराने समय से यहाँ पे काम कर रहे हैं या फिर, अ, इन चैनल्स को मतलब यहाँ पे सीख रहे हैं, इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं, उनको इसके बारे में ऑलरेडी पता है। जिनको नहीं पता है मैं आसान भाषा में उनको समझा दूंगा। एक अनुमान रहता है, देखिए ये कोई इक्वेशन नहीं है कि ऐसा है तो हम लोग ब्लाइंडली जाके निवेश करेंगे, बट एक अनुमान है कि ऐसे स्टॉक को आप लोग क्या कर सकते हो, रडार के ऊपर सेट करके रख सकते हो। कोई एक्टिविटीज़ हम लोग को यहाँ पे ज़रूर देखने को मिल सकती है। सो यहाँ पे ये पीडीएफ स्ट्रेटेजी क्या कहलाती है, तो आप सभी लोगों को पता है कि स्टॉक मार्केट में मोटा मोटी देखा गया तो चार टाइप के शेयर होल्डर्स होते हैं। कितने टाइप के? चार टाइप के। मतलब एक होते हैं Promoters, राइट, देन एक होते हैं फॉरेन इन्वेस्टर FIIs, एक होते हैं mutual fund and domestic institutional investor, and चौथी कैटेगरी आती है हमारे रिटेल पब्लिक इन्वेस्टर। ये चार रहते हैं। एंड आप लोगों ने देखा भी होगा कि जो स्टॉक पूरी तरीके से मतलब बर्बाद हो चुका है, है ना, ऐसे बहुत सारे स्टॉक एक हज़ार पे चलता था, आज एक रुपये पे भी नहीं चल रहा है। एक ज़माने में दो हज़ार का था, आज पाँच रुपये पे चल रहा है। मतलब अपने ऑल टाइम हाई से ninety percent, ninety five percent down है। ऐसे कंपनीज को अगर आप लोग ऑब्जर्व करोगे, उनके शेयर होल्डिंग पैटर्न को ऑब्जर्व करोगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे जो प्रमोटर थे, फॉरेन इन्वेस्टर थे, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर थे, राइट, इन्होंने यहाँ पे क्या किया, अपने माल को यहाँ पे बेच दिया। और वो माल खरीदा किसने, रिटेल कैटेगरीज ने यहाँ पे खरीद लिया, पब्लिक ने खरीद लिया। क्यों? क्योंकि उनको पता था इन कंपनीज में गड़बड़ होने वाली है, क्योंकि इनके पास सबसे ज़्यादा इंफॉर्मेशन होती है दोस्तों इंस्टीट्यूशंस के पास। एंड प्रमोटर तो सबसे एपेक्स पार्ट में ही आते हैं, क्योंकि उनको पूरा आगे का चिट्ठा पता होता है कि किसके साथ वो बड़े पार्टनरशिप करेंगे, नहीं करेंगे, कंपनीज में क्या इशू हो सकते, नहीं हो सकते, कंपनी की बैलेंस शीट क्लीन है या नहीं, अकाउंट्स क्लीन है या नहीं, झोल झपाटा कुछ चल रहा है कि नहीं, कुछ गड़बड़ होने वाली है या नहीं, कुछ हाइड कर रहे कि नहीं, सब कुछ पता होता है। सो यहाँ पे क्या समझ में आ गया हम लोगों को, चलो मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल दिखाना चाहूँगा।
ये देखिए मैंने एक शेयर होल्डिंग पैटर्न ओपन किया है दोस्तों। ये मैं अगेन कहना हूँ, लर्निंग के ऊपर फोकस रख लेना, ये चीज़ें आपको किधर भी पढ़ने को नहीं मिलेगी, ये ऑब्जर्वेशन से डेवलप होती है। एंड जितना टाइम आप लोग मार्केट में खुद बिताओगे, आपका खुद का ऑब्जर्वेशन स्किल इतना डेवलप हो जाएगा कि आप भी इस तरीके से खुद के ही अलग अलग स्ट्रेटेजीज क्या कर सकते हो, इमर्ज कर सकते हो। तो ये देखिए प्रमोटर होल्डिंग, मतलब मैं थोड़ा पुराने साइड पे जाता हूँ। ये देखिए दिसंबर से लेके हम लोगों को अभी तक देखना है, ठीक है। सो दिसंबर से लेके प्रमोटर थोड़ा मैं ऐसे ही सेट कर लेता हूँ। ये देखिए दिसंबर में क्या थे प्रमोटर, 53 थे, आज प्रमोटर कितने हैं सितंबर में, सिर्फ पाँच परसेंट, फिफ्टी थ्री का पाँच परसेंट। देन फॉरेन इन्वेस्टर कितने थे, साढ़े आठ परसेंट के आसपास, आज कितने हैं भी नहीं, point one seven percent. Then अगर बात करें DIIs की तो सेवन पॉइंट वन फोर थे, अभी कितने हैं, साढ़े चार परसेंट भी नहीं। एंड अल्टीमेटली हिस्सा यहाँ पे बड़ा किसका, तो आप देख सकते हो थर्टी परसेंट थे, आज यहाँ पे वो एट्टी नाइन परसेंट होल्ड करते पब्लिक। आज ये शेयर दोस्तों एक रुपये का भी नहीं है, एक रुपया भी नहीं, पूरे बर्बाद हो गए, सब कुछ जिन्होंने निवेश किया था बर्बाद हो गए। मतलब समझ में क्या आता है कि इन लोगों को पता होता है कि कंपनीज में गड़बड़ होने वाली है एंड वो माल बेचते हैं, तो बेचने के लिए कोई तो बकरा चाहिए, तो अल्टीमेटली कौन रहते, पब्लिक ही रहते। इसमें रिटेल इन्वेस्टर भी बहुत कैटेगरीज में यहाँ पे आते हैं। ये स्ट्रेटेजी हम लोगों को हर किसी को यहाँ पे पता है, बट अगर आप इसको रिवर्स करके भी देखोगे, राइट, मैंने आप लोगों को ये सिखाया हुआ ऑलरेडी। रिवर्स मतलब क्या, मान लीजिए यहाँ पे कि कंपनी में कुछ बहुत अच्छा होने वाला है, राइट, तो यहाँ पे क्या होगा, अगर पब्लिक के पास अगर ज़्यादा Shares रहेंगे तो क्या करेंगे, प्रमोटर चाहेंगे कि उनके Shares बढ़े। जैसे मैंने कहा कि बहुत बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उनके पास बड़े-बड़े मतलब सोर्सेस होते हैं, टीम होती है, उनको भी अंदाज़ा आता है कि कुछ तो कंपनी में बड़ा होगा, तो FIIs, DIIs ये भी हिस्सा बढ़ाना चाहेंगे। सो ऐसी भी कंपनीज है दोस्तों जहाँ पे पब्लिक की हिस्सेदारी लगातार कम हो रही है एंड ये तीनों लगातार हिस्सा बढ़ा रहे हैं। मतलब यहाँ पे हम कह सकते हैं कि कोई तो पॉजिटिव खबर आ सकती है, इसकी गारंटी नहीं कि इमीडिएटली आएगी। मैं इसका बेस्ट एग्जांपल भी आप लोगों को इसी वीडियो में यहाँ पे दिखाने वाला हूँ along with the proof. But आपको लॉजिक समझ में आया कि जब अगर ये तीन हिस्सा बढ़ा रहे हैं एंड ये इनका हिस्सा क-, इनका ही कम होगा, इधर हिस्सा तो Shares खरीदे जाएंगे, राइट। तो ऐसे स्टॉक में हम लोगों को शायद से कोई पॉजिटिव खबर है फ्यूचर में आते हुए देखने को मिल सकती है। अब ये फ्यूचर का डेफिनेशन कोई फिक्स नहीं है, ये फ्यूचर हो सकता है शायद से एक महीना, एक साल, पाँच साल भी हो सकते हैं। यस, बहुत ज़्यादा टाइम भी लग सकते हैं क्योंकि इनकी जो बाइंग होती है वो करोड़ों की होती है। सो आप देख सकते हैं फिलहाल एक स्टॉक है जहाँ पे आप कह सकते हो कि प्रमोटर होल्डिंग अगर मैं बात करूँ, थोड़ा सा ध्यान से देख लेना आप लोग, 47% थी, अभी प्रमोटर होल्डिंग अगर आप देखोगे तो कितना हो गया, 50.61 हो गया, अच्छी बात है। देन दिसंबर की बात करें, फॉरेन इन्वेस्टर 24% के आसपास थे, आज कितने हो गए, 25%, साढ़े पच्चीस परसेंट अप्रॉक्सीमेटली। DIIs की बात करें तो कितने थे, सवा बारह परसेंट के आसपास, आज कितने हो गए, 13.20%। आप लोग समझ रहे हैं यहाँ पे। एंड अल्टीमेटली माल किससे छीना जाता है, पब्लिक, 16.31 थे, आज कितना है, 10.60। चलो ये तो ठीक है, ये तो मतलब पुराना डेटा है, 2018 से हम लोग देख रहे हैं। अभी रिसेंटली पिछले चार क्वार्टर देख लेते हैं, मतलब दिसंबर 20, मार्च 21, ये 21 एंड सितंबर 21, ठीक है। तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे प्रमोटर point five four, fifty five, fifty point five eight, fifty five, fifty point five nine and fifty point six one. मतलब धीमे धीमे, ऐसा नहीं रॉकेट की तरह बढ़ा है, बट थोड़ा थोड़ा सा हिस्सेदारी बढ़ा है। एंड ये कई टाइम से यहाँ पे चलते ही जा रहा है, forty seven point one nine, two seven, two nine, then fifty को क्रॉस किया। यहाँ पे मैंने वीडियो बनाया था, आप लोगों को मैं प्रूफ के साथ दे दूंगा, उस वीडियो को जरूर देख लेना अगर आप सीरियसली इंटरेस्टेड हो तो सीखने के लिए। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो क्या दिख रहा है, एफ I S की भी बात करें पच्चीस पॉइंट वन एट था, अभी आप देख सकते हो पच्चीस पॉइंट फोर वन है, तो पुराने टाइम से थोड़ा ज़्यादा ही है। डी एस भी देख सकते हैं ट्वेल्व पॉइंट नाइन जीरो था, अभी थर्टीन पॉइंट टू जीरो है। मतलब इन तीनों में हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, हिस्सेदारी बढ़ती हुई देखने को मिली है। एंड उसी साइड पे अगर आप देखोगे पब्लिक में हम लोग को हिस्सेदारी घटती हुई देखने को मिल रही है। सो एक इंडिकेशन दे रहा है कि इस कंपनी को आप लोग जरूर डीपली स्टडी क्या कर, कर सकते हो, मतलब ऑब्जर्वेशन में तो यहाँ पे रख सकते हो। डायरेक्टली इसको बाय करने का सोचना ही, आप लोगों ने पहले चेक करना है कि क्या आप इस कंपनी के रिस्क के साथ डील कर सकते हो कि नहीं, फिलहाल क्या इश्यूज चल रहे हैं इस कंपनी के साथ, तब आप लोगों को ये सारी खबरें यहाँ पे पता चलेगी। मेन कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आएगा आशा करता हूँ, राइट, इसीलिए ये वीडियोस इतने लंबे बनते हैं। सो इस कंपनी को आप लोगों ने फोकस में यहाँ पे रखना है। सो ये कंपनी का बहुत सारे लोग सिर्फ नाम जानने के लिए उत्सुक रहेंगे, सर ये कंपनी कौन सी है, तो दोस्तों इस, इस कंपनी का नाम है रिलायंस इंडस्ट्री। यस, रिलायंस इंडस्ट्री में लगातार प्रमोटर धीमे धीमे करके हिस्सा बढ़ा रहे हैं, एफ I S भी बढ़ा रहे हैं और डी I S भी बढ़ा रहे हैं। सो जरूर आप चाहो तो इस कंपनी को रडार के ऊपर रख सकते हो। मैं अगेन कहना चाहूँगा कि ये मेरा कोई डायरेक्ट रिकमेंडेशन नहीं है, राइट, बट ऐसे कंपनीज में कोई ना कोई हम लोगों को पॉजिटिव हलचलें होते हुए जरूर देखने को मिल जाती है। बट रिलायंस फिलहाल की बात करें तो बहुत सारे अनसर्टेनिटी से भी जूझ रहा है। एंड ये दोस्तों पहली बार नहीं हुआ है। ये देखिए मैंने आपको प्रॉमिस किया था ना, मैं थोड़ा पीछे जाता हूँ, क्या नज़र आ रहा है, ये जो पुराना डेटा आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा था, ये देखिए यहाँ पे 47 का उन्होंने 50% किया था। सो यहाँ पे भी मैंने एक वीडियो बनाया था, ये देखिए दोस्तों वो वीडियो मैंने ओपन किया है। रिलायंस में कुछ तो बड़ा हो सकता है। कब का वीडियो है सिर्फ यहाँ पे देख सकते हो, दो साल पुराना वीडियो है, बहुत पुराना, मतलब तब ये चैनल इतना ज़्यादा पॉपुलर था भी नहीं। पर इस वीडियो को एंटर करके एक बार देख लेना दोस्तों, मैं इसका लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट में प्रोवाइड कर दूंगा, एक बार जाके देख लेना, आपको अंदाजा आएगा। और जब मैंने आप लोगों को कहा था कि कुछ हो सकता है, पता है कितना टाइम लगा उसके लिए, लगभग नौ से दस महीना लगा बड़ी न्यूज़ आने के लिए। कौन सी बड़ी न्यूज़ आ गई थी पता है आपको, कि रिलायंस अपना जो जियो का हिस्सा है ना, वो यहाँ पे स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टर आ रहे हैं। आपको याद होगा सुबह सवा नौ बज गए तो एक नई खबर रेडी रहती ही थी कि रिलायंस में ये इन्वेस्ट कर रहा है, वो इन्वेस्ट कर रहा है, एंड तब वो स्टॉक चल रहा था बारह सौ पे, एंड आज वो स्टॉक लगभग हो चुका है ढाई हज़ार का, डबल। एंड आपको पता है मुकेश अंबानी ने तब कितना निवेश किया था, इस वीडियो में सब कुछ है, बीस हज़ार पाँच सौ करोड़ से भी ज़्यादा उन्होंने निवेश किया था। अभी इतना पैसा कोई लगा रहा है मतलब कुछ तो अच्छा होने ही वाला है, उनको पता होगा कि वो क्या चीज़ें आगे ड्राफ्ट कर रहे हैं। एंड इसलिए तभी मैंने आप लोगों को कहा था कि अगर आप चाहो, आपकी मर्जी, मैं थोड़ी ना आपको फोर्स कर रहा हूँ, मेरे नॉलेज से आपको नुकसान हो सकता है अननेसेसरीली, तो आप चाहो तो अपना खुद का भी दिमाग लगा सकते हो। बट येस, वो देखा गया तो वो दाव सही गया, बट उसके लिए भी बहुत समय रुकना पड़ा। तो ये वीडियो को ज़रूर देख लेना, मैंने जैसे आप लोगों को कहा है, राइट। एंड अगर इस वीडियो को अगर आप देखते हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में येस करके देख लेना, टाइप कर लेना, मतलब मैं भी समझ जाऊंगा कि कितने सारे लोगों ने इस वीडियो को एक्चुअल में स्टडी किया है।
सो दोस्तों इस बेस के ऊपर जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि आप चाहो तो रिलायंस इंडस्ट्री को अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे बहुत सारे लोग वीडियोस देख के ही, ऐसे बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर है सिर्फ वीडियो देखी, किसी का भी वीडियो देखो दोस्तों, किसी का वीडियो देखो, फेसबुक के ऊपर देखो, यूट्यूब के ऊपर देखो, इंस्टाग्राम के ऊपर देखो, टेलीग्राम के ऊपर देखो, व्हाट्सअप के ऊपर देखो, सबके वीडियोस देखो, बट कभी भी डिसीजन उनके हिसाब से मत लेना, इंक्लूडिंग मी, मैं इसमें भी मैं भी आता हूँ, राइट। जैसे मैंने आपको कहा था कि अगर यहाँ पे सही गए तो ठीक है, अगर गलत गए कुछ हुआ नहीं तो, तो नुकसान आपका भी हो सकता है। तो खुद का दिमाग लगाना ये सबसे इंपॉर्टेंट 5 स्टार चीज़ है। जो खुद का दिमाग लगाता है ना वो एक्चुअल में मार्केट में जीतता है। मैं भी सभी लोगों के वीडियोस देखता हूँ, सभी लोगों के आर्टिकल्स पढ़ता हूँ, बट अल्टीमेटली डिसीजन मेरा। सो, इस वीडियो में भी जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि आप चाहो तो रिलायंस को रडार के ऊपर ज़रूर रख सकते हो। यहाँ पे जो एक्टिविटीज़ हम लोग को देखने को मिल रही है यहाँ पे थोड़ी अच्छी देखने को मिल रही है। एक साल की बात करें तो रिलायंस ने उसकी काबिलियत के मुताबिक इतने अच्छे रिटर्न्स नहीं दिए, 23% ठीक है। एंड देखा गया तो उसके पीछे वैलिड रीज़न भी है। रिलायंस रिटेल, जियो की बात करें, राइट, उसी के साथ साथ, अ, देखा गया तो O two C business, Saudi Aramco, ये हम सभी लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है। तो इसके चलते इश्यूज देखने को यहाँ पे मिले थे। बाकी बात करें तो कंपनी खराब यहाँ पे नहीं है, बट कंपैरेटिवली स्लो भी चलती है। 40% के डिलीवरीज फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। सो ये जो स्ट्रैटेजी है तो ज़रूर इस स्ट्रैटेजी को आप चाहो तो बाकी स्टॉक्स में भी स्टडी करके देख लेना कि कितना अप्लाई होता है या नहीं। कोई भी स्ट्रैटेजी 100% वर्क नहीं करती है दोस्तों, बट येस हम ज़रूर कह सकते हैं कि इसकी प्रोबेबिलिटी अच्छी हो सकती है, 70, 80, 85, 90% तक हो सकती है। सो ज़रूर आप लोग इस स्ट्रैटेजी के बारे में विचार भी यहाँ पे कर सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।